जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? मेरा नाम है राकेश, बड़े दिनों बाद नाम बोला। तो आज की वीडियो में भाई मेरे पास है iPhone 15 एंड आई थिंक ये फोन आपका अटेंशन डिजर्व करता है। इसके पीछे रीजन है। आपको मैंने iPhone 15 प्रो का वीडियो दिया था, ये है 15 यानी कि iPhone 15 सीरीज का सबसे बेस मॉडल। और ये जो मेरे पास iPhone 15 है ना, ये एक्चुअल इंडियन वेरिएंट नहीं है, इसको मैंने दुबई से इंपोर्ट करवाया था। मेरे जानकार दुबई गए थे, मैंने कहा iPhone 15 ले आना आप। और एक और चीज पता लगी, मुझे लगा कुछ सस्ता ही होगा, तो ये एट्टी सिक्स थाउजेंड का मिला है मुझे, two fifty six GB. I think India में एटी फाइव का मिल जाएगा कार्ड डिस्काउंट के साथ। इसका मतलब प्रो और प्रो मैक्स पे ही मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है। और जब मैंने इसकी Unboxing करी ना, तो वहां सेम कंटेंट है बॉक्स में, कुछ अलग नहीं है। फोन में टेस्ट कर रहा था तो फोन पहले ही बाहर निकाल लिया था। इनफैक्ट ये वाला जो iphone है मेरे पास, यहाँ पे बिल्कुल जैसे इंडिया में iphone मिलते हैं ना, एक फिजिकल सिम एक ई सिम, वैसे ही सपोर्ट मिलता है। और जब मैंने इसको टेस्ट किया, सारी चीजें नोटिस करी, मुझे लगता है काफी सेंसिबल iphone हो सकता है। हालांकि वैल्यू फॉर मनी सेंसिबल तरीके से देखें तो जिन्होंने iPhone 14 13 ऑफर में अगर आपको मिल गया था, क्योंकि सबको मिल भी नहीं पाता, आउट ऑफ स्टॉक हो जाता है कई बार, लेकिन जिन्हें मिला है तो सबसे वैल्यू फॉर मनी तो आपने सेंसिबल डील किया है। लेकिन एकदम लेटेस्ट iPhone 15 सीरीज में काफी सेंसिबल iphone हो सकता है। बस हाँ, इसमें एक ही दुख मिलता है कि iPhone 15 और 15 प्लस में भाई 60 हर्ट्ज डिस्प्ले देखने को मिलता है। और रियल लाइफ में जो लोग 120 हर्ट्ज का फोन यूज करते हैं, तो जब भी इस पे शिफ्ट करो ये थोड़ा जिटरी सा लगता है। फोन जिटर नहीं कर रहा, वो 60 हर्ट्ज की वजह से लगता है। तो ये 60 हर्ट्ज शिकायत के अलावा ना, सबसे पहले टाइप सी ऐड कर दिया, जो कि अच्छी बात है। लेकिन हाँ, 15 प्रो और मैक्स से कंपेरिजन में स्लो वाला यूएसबी है, लेकिन है टाइप सी, ये बड़ी बात है। एटलीस्ट मुझे तो अच्छा लगा, वो लाइटनिंग से मैं परेशान था। दूसरा चेंज ये पसंद के ऊपर हो सकती है, मुझे अच्छा लगा, मैट फिनिश ऐड कर दिया गया। और तीसरा चेंज, यहाँ पे आपको सामने डायनेमिक आइलैंड दे दिया, तो थोड़ा सा 14, 13, iPhone 12 इन सबसे अलग दिखेगा। और साथ में ब्राइटनेस निट्स भी बढ़ा दिया 2000 निट्स तक, तो सुपर ब्राइट डिस्प्ले है। और वैसे मेन कैमरा भी चेंज कर दिया गया, 48 मेगापिक्सल, पहले 12 मेगापिक्सल था। कैमरे पे अभी बात करेंगे। और प्रोसेसर भी इंप्रूव कर दिया। वैसे इस साल तो ये 17 आया था, बट नॉन प्रो मॉडल में, यानी कि इसमें लास्ट ईयर वाला ए सिक्सटीन चिप को लगा दिया है, तो यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस बूस्ट मिलेगा। और Apple वाले वैसे बैटरी एमएएच मेंशन तो नहीं करते, लेकिन मैं एक वेबसाइट पे पढ़ रहा था, पहले 3279 एमएएच था 14 में, अभी 15 में 3349 एमएएच बैटरी है। बाकी वही 20 वोल्ट का अडेप्टर लगाना पड़ेगा, चार्जिंग तो आपको एवरेज ही मिलेगी। लेकिन इन चेंजेस के बाद भी प्राइस लास्ट ईयर वाला ही है, 80,000 से शुरू होता है वन ट्वेंटी एट जीबी। तो फोन में चेंजेस तो होते रहते हैं, लेकिन जब Apple इतने सारे चेंजेस एक साथ कर दे, आप प्रैक्टिकली सोचिए ना, 12 से 13 से 14 iphone जब आया, 15 में इतने चेंजेस, इसीलिए मैंने मोस्ट सेंसिबल कहा जिसको कम बजट में नए सीरीज का फोन देखना है। बाकी 14 की तरह यहाँ भी 15 में अलर्ट स्लाइडर मिलेगा, एक्शन बटन 15 प्रो और मैक्स में आया। वैसे उसको मैंने थोड़े दिन तो बहुत प्यार से यूज किया, अलग अलग फीचर अप्लाई करता रहता था। आखिर में मैंने भी उसको फिर से वाइब्रेशन पे सेट कर दिया, वो ज्यादा यूजफुल होता है। तो ये वाला अलर्ट स्लाइडर आप हल्के मत लीजिए, बहुत यूजफुल है। और iPhone 15 जैसा ही iPhone 15 प्लस है, वहां पे बड़ी बैटरी बड़ी डिस्प्ले है। वैसे एक टाइप के यूजर के लिए काफी यूजफुल हो सकता है। कहते नहीं iphone से वीडियो, कई लोग व्लॉगिंग वगैरह करते हैं, फोन से वीडियो बनाना चाहते हैं, तो iphone के वीडियो फेमस है सबसे। तो बैटरी चाहिए होती है जब भी आप कहीं आउटडोर घूमने गए हैं, कुछ भी कर रहे हैं, जो लॉन्ग वीडियो शूट करते हैं, तो काफी प्रैक्टिकल हो जाता है। जो लोग ट्रैवलिंग करते हैं, वीडियो बनाते हैं फोन से, बड़ी बैटरी मिल जाएगी आपको, वो नाइन्टी थाउजेंड से शुरू होता है। और अगर मैं iPhone 15 की बात करूं तो सबसे जरूरी चीज, अगर मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर देंगे, नए हैं, तो अगले साल वन ट्वेंटी हर्ट्ज आ जाएगा। <laughs> तो आ जाते हैं iPhone 15 पे। जैसे मैंने कहा डायनेमिक आइलैंड आ चुका है, बाकी सिक्सटी हर्ट्ज डिस्प्ले ही मिलेगा, लेकिन डिस्प्ले 6.1 इंच, फोन आपको बहुत छोटा फील नहीं होगा, बहुत बड़ा फील नहीं होगा, काफी कंफर्टेबल सा फील होता है। और इसके जो किनारे वो चुभते भी नहीं है, हैंडी तो है फोन। और साथ में ए सिक्सटीन की वजह से आपको परफॉर्मेंस बूस्ट भी मिलेगा, तो बढ़िया काम करेगा आपका फोन, कोई इशू नहीं है यहाँ पे। और जो लोग गेमिंग करना पसंद करते हैं तो यहाँ पर अच्छी गेमिंग हो जाती है, फ्रेम्स भी कंसिस्टेंट रहते हैं काफी। कभी कभी ब्राइटनेस ड्रॉप हो जाता है, मोस्टली सभी iphone के साथ है ये, इंडोर आउटडोर टेम्परेचर की वजह से, लेकिन गेमिंग एक्सपीरियंस काफी अच्छा रहता है। बाकी एक चीज याद रखिएगा, ग्लिच आपको एंड्रॉइड में मिलते हैं, iphone में भी मिलते हैं, बस iphone में चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं iOS के साथ। बहुत सारे लोग ऐसे हैं भाई पंद्रह हजार रुपए के एंड्रॉइड में पंद्रह कमियां निकालते हैं ग्लिच की, तो अस्सी हजार रुपए के फोन में मैं दो तीन तो दिखा ही सकता हूँ। कैमरा एप्लीकेशन में देखो आप, फोर के थर्टी एफ पी एस से ऊपर ऑप्शन ही नहीं जा रहा है, फोर के सिक्सटी है ही नहीं, जबकि यहीं से स्विच हो जाता है ना। मैंने फोन को रीस्टार्ट कर लिया तब जाके फोर के सिक्सटी एफ पी एस वाला ऑप्शन आ गया। और एक और है, हालांकि ये थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है, लेकिन भाई थर्ड पार्टी भी चल तो इसी में रहा है ना, टेलीग्राम है। यहाँ पर मैं गया, फॉर एग्जाम्पल ये फोटो है, इसको मैं यहाँ से सेव इमेज करता हूँ, इमेज सेव टू फोटोज। इसका मतलब मैं फोटोज एप्लीकेशन में जाऊंगा यहाँ, तो ये मेरी रिसेंट फोटो में दिखाएगा। ये देखो आ गया जो मैंने सेव किया था। बट टेलीग्राम में पहले तो कोई भी फोटो या वीडियो अगर आप भेजते हो तो इसको मिनिमाइज मत करिएगा, वरना ना ही डाउनलोड होता है ना ही अपलोड होता है। ये वीडियो मैंने डाउनलोड करी हुई है ना, तो इसको अगर मैं यहाँ से सेव करता हूँ, फिर वही मैसेज लिखा है वीडियो सेव टू फोटोज। चलते हैं फोटोज में, यहाँ आया ही नहीं, रिसेंट में अभी भी वही है जो फोटो डाउनलोड किया था। सो फोटो डाउनलोड हो जाता है, वीडियो जाता ही नहीं है भाई। आप तो जानते हो मैं एक एंड्रॉइड यूजर हूँ, लेकिन iphone रखता हूँ बिकॉज मुझे वीडियो बनानी है, थोड़ा बहुत अपना एक्सपीरियंस लेता रहता हूँ, तभी तो बता रहा हूँ ना आपको। तो कई बार रील्स वगैरह एडिट हुआ टेलीग्राम पे मंगा लेता हूँ, तो अपने इंस्टाग्राम के Gyan Therapy आईडी पे जाके, ये फॉलो का इशारा था, वहां जाके अपलोड करना होता है, तो है ही नहीं मेरे पास वो वीडियो, क्योंकि गैलरी में सेव ही नहीं हो रही इनकी फोटोज में। वेरी इरिटेटिंग। तो इस तरह के छोटे मोटे ग्लिच आपको देखने को डेफिनेटली मिल सकते हैं, जो ओवर द टाइम कभी कुछ नया आ जाएगा, कभी कुछ फिक्स हो जाएगा हर अपडेट के साथ। और अगर कैमरे की बात करें, 48 मेगापिक्सल मेन कैमरा कर दिया इस बार, 12 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड, 12 मेगापिक्सल सेल्फी, आपको तीनों ही कैमरे से फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक का वीडियो रिकॉर्डिंग ऑप्शन मिल जाता है। और iphone में वीडियो रिकॉर्डिंग के टाइम वीडियो पॉज भी नहीं कर सकते। मुझे सारे iphone यूजर से पूछना है, प्लीज आप अपना ऑनेस्ट ओपिनियन दीजिए कमेंट सेक्शन में, क्या आपको कभी इसकी कमी खलती है? वीडियो एडिटर के लिए तो आसान है, कितनी भी लंबी क्लिप होगा वो कट लगा के काम चला लेगा। जो एडिट नहीं करता, फॉर एग्जाम्पल मुझे बैक कैमरे से कुछ कहना है, कहते कहते वीडियो में पॉज करके इधर का कुछ दिखा के कहने लग जाऊं, वहीं से प्ले करके वीडियो, ऐसे बहुत सारे यूज केस होते हैं। कहीं घूमने गए, छोटे छोटे क्लिप रिकॉर्ड कर लिए, मेमोरी भी कम लेता है। आपका क्या ओपिनियन है, मैं जानना चाहूंगा। और जो सिनेमैटिक वीडियो है, बेसिकली ब्लर वीडियो, रील्स वगैरह बनाने में तो फोर के थर्टी एफ पी एस मिल जाएगा। बाकी वीडियो क्वालिटी नो डाउट अच्छी मिलने वाली है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ एक चीज मुझे हल्का सा नोटिस हुआ, कोई बड़ा इशू नहीं है, जो मैं बस दिखा देता हूँ। iPhone 15 प्रो है जैसे, और ये iPhone 15 है। iPhone 15 प्रो में मेन और अल्ट्रा वाइड का कैमरा जो स्विच होता है ना वो ज्यादा स्मूथ है। 15 में थोड़ा मुझे जीटर दिखा, बहुत बड़ा इशू नहीं है, एंड्रॉइड में भी ये जीटर देखने को मिलता है, लेकिन iphone में ज्यादा स्टेबल रहता था ये स्विच, बट इसमें थोड़ा सा मुझे अभी दिख रहा था। और फोटोज की बात करें तो फोटोज वही नेचुरल, थोड़ी कॉन्ट्रास्टी, इस तरह करके फोटोज आती हैं, टिपिकल iphone प्रोसेसिंग वाली। अट्रैक्टिव फोटोज जिनको क्लिक करना होता है वो फिर विविड मोड अप्लाई कर लेते हैं, जिनको एडिटिंग ज्यादा नहीं करनी, क्योंकि iphone की फोटो जब ह्यूमन फोटो क्लिक करते हैं ना, सोशल मीडिया पे फोटो शेयर करने से पहले एडिट करना पड़ता है। बाकी यहाँ पर भी आपको चाहे आप 12 मेगापिक्सल पे क्लिक करिए चाहे 24 मेगापिक्सल पे, शटर स्पीड 24 मेगापिक्सल पे भी फास्ट रहती है, स्लाइटली बेटर डिटेल्स मिल सकते हैं 24 मेगापिक्सल के साथ। बाकी लेंस फ्लेयर इशू सारे iphone में है, जहां पे लाइट दिखती है इसके अंदर कुछ ज्यादा ही फ्लेयर बनते हैं। इसके जो लेंस की कोटिंग है, कहीं ऐसी जगह फोटो लेते हैं जहाँ पे काफी सारी लाइटें हैं तो कहीं भी ऐसे लेंस फ्लेयर बन सकते हैं। और सेल्फी की बात करें तो कोई भी iphone हो, सेल्फी आपको वैसे ठीक लगती है, लेकिन उतना पसंद नहीं आती मुझे कभी भी iphone की सेल्फी, क्योंकि ये सेल्फी अट्रैक्टिव बनाने के बजाय डल बना देता है, स्पेशली जिनका स्किन टोन मेरे जैसा है, कलर एडिटिंग करनी पड़ती है। तो ये था iPhone 15, मुझे लगा इस पर बात करना चाहिए। इनफैक्ट ये फोन भी मैंने अपने घर में किसी के लिए लिया, वो भी पहली बार iphone पे स्विच किए हैं, देखते हैं उनका क्या ओपिनियन बनता है। खैर यहाँ पे बात करें अगर कंक्लूजन की, बढ़िया फोन है, इस साल जिसको लेना ले सकता है, नहीं तो अगले साल भी ले सकता है, कम प्राइस होगा। हैशटैग फ्लिपकार्ट, वैसे इस साल अमेज़न भी लिस्ट में था, अगर मिल पाए तो। तो ओवरऑल मुझे बढ़िया फोन लगा, कलर डिफरेंट डिफरेंट आते हैं इसमें, आपको जो पसंद हो वो देख सकते हैं। और याद रखिएगा वो व्लॉगिंग वाला पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट था, बड़ी बैटरी, लॉन्ग वीडियो शूट करते हैं, टूर करते हैं, कहीं घूमने जाते हैं, प्लस की तरफ देखिएगा। फिर यही था आज की वीडियो में, वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब वाला काम आपका। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।